आज की इस अद्बुत वीडियो में जोद पुरिया की तरफ से आपको हारदिक बढ़ाई आज हम एक ऐसे विशे के उपर जानने जा रहे हैं जो हमेशा से विवादित रहा है और बहुत सारे लोग उसमें सहमती भी रखते हैं तो वो विशे है कि क्या आत्मा होती है आपका जवाब क्या होगा कि आत्मा होती है अगर इंडिया के अंदर बच्चे से भी पूछा जाए क्या आत्मा होती है तो बच्चा बच्चा जवाब देगा आत्मा तो होती है और कई बार हम पूछ भी लेते हैं कि आप कौन है तो यही कहते हैं कि मैं आत्मा हूं मैं परम शांत आत्मा हूं हम किसी भी सब्द की गहराई तक जाएंगे कि यह आत्मा क्यूं बनी और क्या वास्तों में आत्मा होती है आत्मा होती है तो वो कैसी होती है आज इसी को हम साइंटिफिक विग्यानिक तरक के आधार पर जानेंगे तो सबसे पहले जो हमारे सामने कुछ रोता हैं उनसे जानते हैं कि क्या आत्मा होती है उन्हीं के सवालों के जवाव के अधार पर हम आगे बढ़ेंगी तो सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा कि क्या आत्मा होती है आत्मा होती है तो इन्होंने कहा कि आत्मा सुना है क्या आपने आत्मा देखी कभी तो क्या आप मानते हैं कि आपके अंदर आत्मा है? इन्होंने एक बात कलियर कर दी कि सुना हुआ है उसके आत्मा के बारे में बच्चे बच्चे ने सुन रखा है तो इस तरख के आत्मा पर लगता है कि सुनी हुई बाते हैं आत्मा रियल में नहीं होती तो आगले सरोता से हम जानते हैं क्या आत्मा होती है हाँ इन्होंने किसी संस्था का नाम नहीं लेंगे क्योंकि संस्था के फोलोवर हैं वो आपती उठाएंगे तो किसी संस्था के दोबारा इन्होंने पढ़ा कि एक आत्मा होती है तो क्या आपने अनुभव किया आत्मा का तो इंडिया के अंदर या बाहर भी लोगों ने सुना होता है माना होता है कभी अनुभव नहीं किया होता क्योंकि जिसने अनुभव कर लिया वह आत्मा से दूर हो जाता है तो रियल में हम इससे पहले अनुभव की बात करें इससे के अंदर एक आत्मा होती है कि अपर पेड़ पुदों में आत्मा होती है है ऐसा क्या लग अलग जमीन में रौप दें नहले बन जाएंगे बन जाएंगे तो इसका मतलब वो आत्मा कट सकती है जो एक सरोमानिय सिधान था कि आत्मा को ना काटा जा सकता या मानते हैं आत्मा की बिशे में पता नहीं है लेकिन मानते हैं तो इसका मतलब वो दस हिसों में बट गई आत्मा काटी जा सकती है इसका मतलब तो इसी परकार एक बोतल हम लेते हैं उस बोतल में हम गंधा पानी बढ़ देते हैं तो कुछ समय बाद उसमें जीव पैदा हो जाएंगे तो उसके अंदर भी एक आत्मा है तो वह आत्मा आई कहां से हां जैसे ही उस पानी को हम वातावन में रख देंगे नोर्मल टेंपरेचर पर तो वह जीव गायव हो जाएंगे तो वह आत्मा गई कहां इसका कोई ज़्वाब ज्यादा तर मिलता नहीं है तो इसी परकार वह हम एक वाटर जो टैंक है उसमें कुछ मचलियां है उनके उपर तो उन में आत्मा है उन मचलियों में आत्मा है उन में भी आत्मा है अब एक मानिये कि जब ये मचली समुंदर में नहीं थी तब ये कहां थी कहीं नहीं थी और अब कुछ समय तक समुंदर में है इसके बाद ये समुंदर में मिल जाएंगी कहां चले जाएंगी हाँ आत्मा दूसरी में प्रवेश करेंगी इसका मतलब अच्छा सेकिंड बन होती है ये भी एक धारणा के तहत माना गया है ऐसा हम सोच रहे हैं क्या ऐसा होता है यह भी सुना है तो देखी कि मचली पानी से पैदा हुई पानी में मिठ जाती है अजारों सालों से यही प्रकिरिया हो रही है अब इनसान है जा अन्यजीव है वह इसी वातावरण में पैदा होते हैं और इसी वातावर्न में मिट जाते हैं तो मचली से अगर पूछें कि पानी है तो मचली क्या कहेगी पानी नहीं है परकारम से बूलबुला पादा होता है और पानी में मिल जाता है उसी परकार इंसान या अन्य जीव यहीं से पैदा हुए और यहीं मिल जाएंगे तो यह एक नैचुरल प्रोसेस है तो इसके अधार पर हम खह सकते हैं कि आत्मा नहीं होती अभी भी कन्फूजन है क्योंकि हमने यह भी एक सुना हुआ ग्यान है जैसे आत्मा होती है यह भी एक सुना हुआ ग्यान है आत्मा नहीं होती है यह भी एक सुना हुआ ग्यान ही है तो दोनों सुने हुए ग्यान को हम एक बार काट देते हैं अब हम सलते हैं रियल एक्सपीरियेंस की और अगर विग्यानिक की बात करें एक महान विग्यानिक जिनोंने कहा था कि energy neither can be create, neither can be destroy, only form can be changed कि energy को ना तो पैदा किया जा सकता ना उसे destroy किया जा सकता सिरफ रूम परवर्तित किया जा सकता है तो उसी परकार एक बार गिता में भी कहा गया था कि आत्मा ना तो मरती, ना गलती, ना सड़ती, सिरफ वो रूप बदलती है तो वो आत्मा सिरफ एक सबद था, उस सबद को हमने किसी और रूप में ले लिया उस आत्मा का मतलब एनरजी से था कि एनरजी ना तो कभी मिठती ना मिटाई जा सकती, सिरफ रूप बदलती है तो आज हम एक एनरजी की फॉम है एक फॉम ही ही है जो दिखाई दे रही है कुछ कंबिनेशन के कारण कुछ कंबिनेशन पदार्थों का मिला और यह एक फॉम बन गई तो यह फॉम इसी वातावन से पैदा हुई यह एनर्जी की एक फॉम है और कुछ समय बाद इसी वातावन में यह फॉम डिस्ट्रॉय हो जाएगी जैसे पानी से बुलबुला बना और पानी में ही मिल जाएगा तो ये स्रीर जो भी है ये इसी से बना और इसी कुछ देर में डिश्ट्रोई हो जाएगा तो ये एनरजी है तो एनरजी का मतलब है कि एनरजी रूप बदलती रहती है आज ये एनरजी किसी स्रीर के रूप में है कल को किसी पेड़ के रूप में हो सकती है उसके बाद किसी और फोम में हो सकती है तो जो आत्मा का जो कंसेप्ट आया था वो गीता से इस परकार से आया था कि वो ना मरती ना उसका जनम होता सिर्फ वो रूप बदलती है लेकिन हमारी माइथलोजी ने उसे किसी और रूप में पेस कर दिया उसके अर्थ बदल गए थे तो रियल कंसेप्ट आत्मा का यही था कि हम अपने रियल अस्तितों को समझें कि हम एनर्जी सवरूप है हम खुद एक एनर्जी है और ये एनर्जी इसी वातावर्ण से पैदा होती है और इसी वातावर्ण में मिलती रहती है पूरे बर्मांड में एक एनर्जी है उसी एनर्जी को आत्मा के समकक्स कहा गया है लेकिन हमने सोचल मीडिया या लोगों की परीक अथाओं के आदार पर सोच लिया कि इनसान के अंदर इनसान जैसी एक आत्मा होती है और मरने के बाद वो निकल भी जाती है और निकलने के बाद वो वातारण में ट्रेवल भी करती है और वो सवरग में भी जा सकती है नरक में भी जा सकती है या कुछ लोग तो यहां तक मानते हैं कि वो किसी की मिर्ति हो जाती है खास करके अकारण जो मिर्ति होती है उसी में वो कंसेप्ट लागू करते है के बाद जो इसके पदार्त रूप है जो एलिमेंट्ट सैं साइंस ने जो एक सो आठ या ए जितने भी कहें हैं तो यह अने अपने आप में अलग हो जाते हैं और इसी वातावरण में मिल जाते हैं सब कुछ असी बातावर्ण से मिला और वो कहते हैं न कि यह श्रीर भी एक पल का कसरा है और जो हर वो चीज जुदा हो जाएगी जो आज तुम्हारा हिस्सा है तो यह चीज tablet होई जानी है जो हमारी स्रीर का हिस्सा है तो मरने के बाद इसमें से कुछ भी नहीं निकलता है अनर्जी जो अलग-अलग तत्व है अलग-अलग तत्व में चले जाएंगे इसके बाद इससे ना तो कोई आत्मा निकलती ना कुछ भी नहीं निकलता है यह एनर्जी की एक फोम थी जो दूसरी फोम म तो यह सिरफ ड्राने के लिए conclude चला थ harm देखी इंसान के मनोवग्यान के यदार पर काम करता है जिस इनसान इंसानी दिमाग क्रियोट संदों पर काम करता है अब जिस किसी पिरिये की डेथ हो जाती है ज्यादा अतर जो भुजूरुग डेथ कर जाते हैं उनकी आत्मा या उनकी नहीं मानते हैं उनको पितर जो नहीं या उनमें शामिल कर देते हैं सराथ बगरा चड़ाते रहते हैं लेकिन जो जवान था और एक प्रिवार का सहरा था अग वो उसको किसी ना किसी रूब में जिन्दा रखता है तो वो उस रूब में जिन्दा रखते हैं कुछ पितर के रूब में जिन्दा रखते हैं कुछ जो भी धारणाई हैं उसी रूब में उसे जिन्दा रखने का प्रयास किया जाता है ताकि उसकी उस मौजूदगी को वो फ विकार कर ही नहीं पाते हैं अगर सिधा-सिधा वो मान लें कि कुछ नहीं होता जो सब कुछ तहस नहास हो गया तो कई बार मानसिक मन इतना मजबूत नहीं होता वो कई बार अपना संतुलन भी खो सकता है तो इसी संतुलन को बनाई रखने के लिए ये पितर का कंसेप्ट अभास होता रहे और कुछ लोग उससे बाते हैं जो भी है उनसे बात करते रहें रोज उसके साथ जाते रहें तो उसको वो आभास होता रहे इसलिए ये